हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? वो तो पता है आप सब ठीक नहीं होंगे जो गेम खेल रहे हैं हमारे jkssb के साथ, फिर भी पूछना बनता है। तो आप सभी को पता है जैसे कि jkssb वालों ने नया सिलेबस अपलोड किया था, अब रिमूव भी कर दिया। तो जितनी देर आपका सिलेबस ऑन होल्ड है तो मैंने सोचा आप तक पहुंचाई जाए, MCQ वीडियो पहुंची जाए ताकि आपका मोरल डाउन ना हो, मोरल बढ़ाते रहें बढ़ाते रहें। जो हमने टॉपिक खत्म किया था Introduction to Accountancy, उसके टॉप 15 क्वेश्चन लेके आए हूं और इसमें से एक दो क्वेश्चन ऐसा है जो आपको पंचायत अकाउंट असिस्टेंट में आ गया है, इस, इस जो 10 नवंबर को आपका एग्जाम हुआ था। तो चलो स्टार्ट करते हैं। इसमें आपने क्या करना है, अपने आप को टेस्ट करना है और आपको जहां, जहां भी कोई डाउट आता है आप उसे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें और एंड में अपना स्कोर जरूर लिखें कमेंट सेक्शन में। तो आगे बढ़ते हैं। तो ये आपका आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहे हैं जनाब, कह रहे हैं the work of an accounting begins. ये मैंने एज ए होमवर्क भी डाला था आपको कि अकाउंटिंग का वर्क कब बिगिन करता है। मैंने आपको डिफरेंस बताया था बुक कीपिंग और अकाउंटिंग में, आपको याद होगा बुक कीपिंग आपका प्राइमरी स्टेज है, अकाउंटिंग आपका सेकेंडरी स्टेज है। पहले बुक कीपिंग की जाती है, उसके बाद आपने अकाउंटिंग करनी है। तो बुक कीपिंग सॉरी अकाउंटिंग कब बिगिन करेगा? वो बिगिन करेगा when where the work of book keeping end. जहां पे बुक कीपिंग का काम एंड हो जाएगा वहां से अकाउंटिंग बिगिन हो जाएगी। आगे है cash invested by owner is called. जो ओनर कैश इन्वेस्ट करता है उसे हम क्या कहते हैं? अकाउंटिंग टर्म में मेरे हिसाब से फर्स्ट टर्म ही हमने ये पढ़ी थी, और फर्स्ट टर्म क्या कहती है? That is capital. जो भी पैसा ओनर इन्वेस्ट करेगा उसे हम बोलेंगे कैपिटल। कोई सिर्फ वो पैसा नहीं, किसी भी आइटम में, किसी भी चीज में अगर इन्वेस्टमेंट ओनर कर रहा है किसी भी तरह से, जैसे कैश हो गया, फर्नीचर हो गया, बिल्डिंग हो गया, उन सभी को हम क्या कंसिडर करते हैं? कैपिटल। होप की क्लियर होगा। फिर आगे है थर्ड क्वेश्चन, कैश और goods taken away by proprietor for personal use. मैंने बोला था आपको अगर पर्सनल यूज कहीं भी दिख गया, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं ड्राइंग। कोई भी कैश या गुड प्रोप्राइटर ने पर्सनल यूज के लिए निकाला है उसे हम ड्राइंग बोलेंगे। नेक्स्ट है, ये पॉइंट मैंने आपको बताया नहीं है लेकिन हमने पंचायत के टाइम किया था, इसलिए कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जो आपको मदद करेंगे। तो इधर व्यू हमारा ठीक है। तो क्या है question, the father of accounting is, ठीक है, अकाउंटिंग के फादर कौन है? इसका आंसर क्या है? लूका पैसोली। आपने याद रखना है लूका पैसोली जी को फादर ऑफ अकाउंटिंग माना जाता है। ये क्वेश्चन आ सकता है, मैंने आपको पंचायत के टाइम पे ये क्वेश्चन कराया था। आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं, fifth question, फिफ्थ क्वेश्चन कह रहे हैं the person who owe money to a firm against goods sold is called. जिसको आपने गुड्स बेचे हैं, जिस, अ, जिसको आपने गुड्स बेचे हैं उधार पर, उसे हम क्या बोलेंगे? जिसको हम बेचते हैं उसे हम बोलते हैं डेटर। तो इसका आंसर क्या रहेगा? डेटर। अगला है which is the first step of accounting process. Accounting का प्रोसेस का पहला स्टेप कौन सा है? हमने आपको बताया था ट्रिक याद करने के लिए I M R C, ठीक है। I for identification, second one is measurement, third one is recording and C, C stand for classification. तो फर्स्ट स्टेप क्या है? आइडेंटिफिकेशन ऑफ ट्रांसैक्शन। ट्रांसैक्शन को पहचानो। अभी आपको इसमें मैं डीप में पढ़ाऊंगा जब हम जनरल एंट्रीज करेंगे कैसे हमने ट्रांसैक्शन को पहचानना है। अभी के लिए, अभी के लिए आप बस प्रोसेस याद रखिए क्या है। सेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, as per the matching concept revenue minus is, uh, question mark is equal to profit. हमें प्रॉफिट के बारे में कैसे पता चलेगा? तो वो हमें कैसे पता चलेगा? अगर हम रेवेन्यू, रेवेन्यू आपका होता है इनकम, इनकम में से एक्सपेंसेस अगर हम माइनस कर देंगे वो हमारा क्या देगा? प्रॉफिट। तो ये हमारा एक्सपेंसेस इज आंसर। तो इसका आंसर क्या देगा? एक्सपेंसेस। नेक्स्ट है, ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में भी आ चुका है लेकिन थोड़ी सी वर्डिंग अलग थी। तो क्या है, human resource will not appear in the balance sheet according to dash concept. जो ह्यूमन रिसोर्स है वो बैलेंस शीट में क्यों अपीयर नहीं करेगा? ह्यूमन रिसोर्स का मतलब आपका कोई, समझ लो दो एम्प्लॉय हैं, एक ए है एक बी है। ए जो है एक काम दो दिन में खत्म करता है, मतलब वो बड़ा एफिशिएंट है, और जो बी जो है एक काम दस दिन में खत्म करता है। और आपके पास ये ए वाला इंसान है, मतलब बड़ा एफिशिएंट है, बड़ा अच्छा काम करता है, बड़ी तेजी से काम करता है, हर एक काम बड़ी चुस्ती में करता है। तो ये चीज आप अकाउंटिंग में रिकॉर्ड क्यों नहीं करते हो? ये ह्यूमन रिसोर्स जो है ये आपका अपेयर क्यों नहीं करता अकाउंटिंग में, आपकी बैलेंस शीट में क्यों नहीं आता? Just because of money measurement concept, क्योंकि आप इसे पैसे में नहीं तोल सकते, उस कारण ह्यूमन रिसोर्स आपका बैलेंस शीट में नहीं आता और ये कंसेप्ट है आपका मनी मेजरमेंट। आगे बढ़ते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन बोल रहा है which of the following is not a fixed asset. नीचे आपको ऑप्शन दिख रहे हैं, इसमें से फिक्स्ड एसेट कौन सा नहीं है। सबसे पहले आपको मीनिंग पता होना चाहिए फिक्स्ड एसेट है क्या। फिक्स्ड एसेट हमारे वो होते हैं जो पैसे में चेंज होने में साल से ज्यादा टाइम लग जाता है, जो हमने रीसेल के पर्पस के लिए नहीं लाया वो आपके सारे क्या हैं, फिक्स्ड एसेट। ठीक है, पहला आ जाता option is building, building is your fixed asset. Plant and machinery, ये भी आपकी फिक्स्ड एसेट है। बैलेंस विद बैंक, is not your fixed asset. आपके बैंक में पैसा पड़ा है, रोज का लेन देन होगा, बिजनेस में तो रोज का होगा, ये तो नहीं आपने सेविंग ले रखा है। बिजनेस का अगर कोई भी अकाउंट होता है तो वो मैक्सिमम से करंट अकाउंट होता है, तो करंट अकाउंट लेन देन के लिए होता है। तो balance with bank is your current asset not your fixed asset. तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? Balance with bank. Goodwill भी मैं बता दूं इनटेंजिबल एसेट है, साथ साथ फिक्स्ड एसेट भी है। फिक्स्ड एसेट को इन्होंने दो में क्लासीफाई किया हुआ है, इंटेंजिबल और टेंजिबल, तो उसमें इंटेंजिबल में आता है गुडविल, इसका भी ध्यान रखिए। नेक्स्ट है out of the following asset which one is not an intangible. नीचे ना ऑप्शन दिया आपको चार, चार ऑप्शन में से तीन इंटेंजिबल है, एक इंटेंजिबल नहीं है। इंटेंजिबल वर्ड का तो मैक्सिमम सभी को मीनिंग पता होगा, जिसको आप टच नहीं कर सकते, जिसे आप देख नहीं सकते, वो आपके होते हैं इंटेंजिबल। लेकिन इधर पहला ही जो ऑप्शन है इसको आप टच भी कर सकते हो, देख भी सकते हो, बिल्डिंग। बाकी भी आप देख सकते हो options, patents, patent are your intangible asset, goodwill is your intangible asset, और ट्रेडमार्क भी आपकी इंटेंजिबल एसेट है। तो इसमें कौन सा इंटेंजिबल एसेट नहीं है? That is building. तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? A one. Eleventh question, current assets do not include. Current assets में कौन का, कौन सा ऑप्शन इसमें नहीं आएगा? तो मैं बता दूं, debtors is your current asset, debtors जो है वो करंट एसेट है। बैंक बैलेंस अभी ऊपर हमने बताया करंट एसेट है। प्रीपेड एक्सपेंस भी आपका करंट एसेट है, लेकिन motor car is your fixed asset. तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? B one, motor car. Twelfth question, for every debit there will be an equal credit according to dash concept. किस कंसेप्ट के तहत for every debit there should be an equal credit होना चाहिए, वो बोल रहे हैं। तो वो आपका कंसेप्ट था ड्यूल एस्पेक्ट कंसेप्ट। इस कंसेप्ट के अकॉर्डिंग हमेशा डेबिट की अमाउंट आपकी क्रेडिट के बराबर होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप क्रेडिट में हंड्रेड क्रेडिट कर रहे हो, डेबिट टेन करोगे तो चल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप हंड्रेड क्रेडिट कर रहे हो तो हंड्रेड ही डेबिट होगा, अगर आप टेन क्रेडिट कर रहे हो तो टेन ही डेबिट होगा। For every debit there should be an equal credit according to this concept. Next question हम पढ़ते हैं, thirteenth question, accounting has been referred to as dash of business. Business की वो क्या है? बुक कीपिंग है, लैंग्वेज है, रिकॉर्ड है कि ब्लड है? तो मैं बता दूं वो बुक कीपिंग की लैंग्वेज है। ठीक है, आपने याद रखना है अकाउंटिंग इज ए लैंग्वेज, ये जो आपके बिजनेस की लैंग्वेज आप कह सकते हो उसे। ठीक है, नेक्स्ट है we can say that the business is in profit. ये तो सिंपल है, लेमैन भी इसका आंसर दे सकता है, अगर कोई कॉमर्स का स्टूडेंट नहीं भी है इसका आंसर सभी को पता होगा। क्या है, हम कब कहेंगे बिजनेस आपका प्रॉफिट में है, कब कहेंगे हम आपका बिजनेस प्रॉफिट में है? जब आपकी कमाई, जब आपकी कमाई ज्यादा होगी खर्चों से, तब आप क्या कहोगे, हाँ भाई मैं प्रॉफिट कमा रहा हूं। तो वो किस केस में होगा, कमाई को हम बोलते हैं income. When your income exceeds expenditure, तो ये आपका आंसर आ जाएगा, दैट इज सी वन। आज का लास्ट क्वेश्चन ले रहे हैं, क्या है, pick the odd one out. इसमें नीचे दिए गए ऑप्शन में से कोई ऑड वन आपने निकालना है, इन चारों में से एक ऑड वन है, आपने पता करना है कौन सा ऑड वन है। तो क्या है, tools, land, goodwill, plant and machinery. इन चार में से किसी तीन में कोई एक चीज कॉमन है तो वो आपको दिख रही है। जो टूल्स है वो आपके टेंजिबल है, लैंड जो है टेंजिबल है, गुडविल जो है इंटेंजिबल है, और जो प्लांट एंड मशीनरी है वो आपकी टेंजिबल है। तो इसमें ऑड वन कौन सा आ गया, गुडविल, क्योंकि गुडविल आपकी इंटेंजिबल एसेट है, आप इसे नहीं देख सकते हो, ठीक है, बाकी सभी आपके टच कर सकते हो, बाकी सबको आप देख सकते हो, इसलिए इसमें आंसर क्या आ जाएगा, गुडविल। तो आज के हमने इतनी वीडियो रखते हैं, इसमें आपको हमने आपका मोरल बढ़ाने के लिए ये वीडियो लाए हैं। ऐसे हमारा कोई सोचा नहीं था कि ये वीडियो बनानी पड़ेगी। एक्चुअली हम सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट पे बनाए थे, अब आपको पता वाला टॉपिक ही इन्होंने डिलीट कर दिया है। चलो अब वेट करते हैं इनका नए सिलेबस के लिए, क्या नया सिलेबस लाते हैं, क्या नया सरप्राइज लाते हैं, देखते हैं क्या करते हैं। तो आज के लिए हम इतनी रखते हैं, और जो इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप तक हमारी वीडियो पहुंचती रहे, हमारे एंड से कोई भी वीडियो है आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आज के लिए इतना ही guys, thank you, have a good day and enjoy your day guys.